Hello everyone, welcome to my channel. आज की वीडियो का थंबनेल एंड हो सकता है टाइटल पढ़ के आपको ये लगा होगा कि अरे ये क्या, नहाने का सही तरीका, इसमें कौन सी बड़ी बात है, इसमें कौन सा रॉकेट साइंस है, बाथरूम जाओ, शावर चालू करो, पानी डालो, साबुन लगाओ, नहा के बाहर आ जाओ, इसमें कौन सी बड़ी बात है। लेकिन नहीं दोस्तों, आयुर्वेद की माने तो 99% लोगों को मालूम ही नहीं है कि नहाने का सही तरीका क्या है। हम नहाते क्यों हैं? हम नहाते इसलिए कि शरीर से गंदगी को साफ़ किया जा सके, शरीर पे लगी हुई धूल मिट्टी को साफ़ किया जा सके। लेकिन दोस्तों, आयुर्वेद के अनुसार अगर हम सही तरीके से नहीं नहाते हैं तो हम अपने शरीर को साफ़ करने की बजाय उसको गंभीर से गंभीर बीमारियों की तरफ लेते चले जा रहे हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Jaya Malik. आज की वीडियो में हम बात करेंगे नहाने से पहले, नहाते समय और नहाने के बाद होने वाली कुछ गलतियों के बारे में और उनमें किए जाने वाले सुधारों के बारे में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में एक बेल आइकन है उसको भी जरूर हिट करें ताकि ज़रूरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल जाए। दोस्तों, मेरा सबसे पहला पॉइंट है गर्म पानी से नहाना। जी हाँ, हम गर्म पानी से ज़्यादातर सर्दियों में और मानसून के मौसम में नहाना पसंद करते हैं, लेकिन आप जान के हैरान हो जाएंगे कि आयुर्वेद में ये कहा गया है कि पूरे बारह महीने चाहे मौसम कैसा भी हो, हमें ठंडे पानी से नहाना चाहिए। ठंडे पानी का मतलब ये नहीं है कि मैं कह रही हूँ कि पानी में बर्फ़ डाल के आप नहाइए, जी नहीं, आपको नॉर्मल टैप वाटर से नहाना चाहिए। अगर आपको बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है तो तभी आपको हल्के गुनगुने पानी से नहाना चाहिए। गर्म पानी से नहाने से आपका शरीर जो है वो पूरी तरीके से चुस्ती फुर्ती में नहीं आएगा, लथार्जिक रहेगा, थकावट रहेगी, बाल ख़राब हो जाएंगे, आँखों के चारों तरफ काले घेरे आ जाएंगे, बालों में खूब सारी रूसी हो जाएगी, आपकी पूरी बॉडी की skin की जो है नमी वो छिन जाएगी, पीएच लेवल डाउन हो जाएगा, आंखों के ऊपर डैंड्रफ की परत जम सकती है, बालों में डैंड्रफ हो सकती है। इसलिए मैं आपको सलाह दूंगी कि आप नॉर्मल टैप वाटर से ही नहाइए। और एक बात का आप ज़रूर ध्यान रखिए कि अगर आप नॉर्मल टैप वाटर यानी ठंडे पानी से नहा रहे हैं तो आपको पानी सबसे पहले अपने ऊपर बॉडी पे ही डालना होगा, और अगर आप गुनगुने पानी से नहा रहे हैं तो आपको सबसे पहले पानी अपने पैरों में डालना चाहिए, उसके बाद ही ऊपर बॉडी पे डालना चाहिए। तो दोस्तों, मेरा सेकंड पॉइंट है केमिकल वाले प्रोडक्ट्स को यूज़ करना। जी हाँ, मार्केट में मिलने वाले हम कई तरीके के साबुन, shower gel और body wash का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हम एक बात ये भूल जाते हैं कि जब हम उनको ख़रीदते हैं तो उसमें इस्तेमाल होने वाले इंग्रेडिएंट्स को हम चेक नहीं करते हैं और बस कंपनी के बड़े-बड़े नाम वगैरह देकर हम उनको उठा लाते हैं। और वही केमिकल वाले प्रोडक्ट्स, जैसे कि उसके अंदर हो सकता है कि पैराबिन हो, सिलिकॉन हो, आर्टिफिशियल कलर हो, उसके अंदर सॉल्ट हो, ऐसे हार्शफुल केमिकल्स जो होते हैं वो इस्तेमाल किए जाते हैं। तो ये हार्शफुल केमिकल्स वाले प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करने से हमारी बॉडी की नमी चली जाती है, चमक चली जाती है और धीरे-धीरे बॉडी की जो नेचुरल चमक होती है, नेचुरल ग्लो होता है, वो भी चला जाता है। तो आपको हमेशा नेचुरल इंग्रेडिएंट से बने हुए ऐसे प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करने चाहिए जो हार्शफुल केमिकल से बनकर मिलकर ना बने हों। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि मैं कौन सा body wash इस्तेमाल करती हूँ तो मैं इस्तेमाल करती हूँ WOW Skin Science का strawberry and peach foaming body wash, जिसके मेन इंग्रेडिएंट्स है shea butter and vitamin E. आप जानते ही हैं shea butter and vitamin E हमारी बॉडी की खोई हुई मॉइस्चर को, खोई हुई नमी को वापस लौटाता है। डर्माटोलॉजिकली टेस्टेड है product, no paraben, no sulphate, no silicone, no colour और ढाई सौ एम एल का ये वाला इसका पैकेज आता है। साथ ही साथ ये है hundred percent vegan and cruelty free product. सिर्फ यही नहीं, WOW Skin Science पर इस body wash के अलावा और भी body wash की बहुत सारी ranges हैं। आप चाहे तो Wow ऐप का मैंने लिंक दिया है मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। Wow की ऐप को इंस्टॉल कीजिए और चेक कीजिए, बहुत सारे वहाँ पर आप प्रोडक्ट्स आप पाएंगे जो बिना हार्शफुल केमिकल्स के बनाए जाते हैं। Wow के सभी products made in India product हैं। ये प्रोडक्ट भी आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पर ये भी मेंशन है कि ये हर skin टाइप वाले को सूट करता है, मेन एंड वुमेन दोनों ही इसको बेझिझक इस्तेमाल कर सकते हैं। और आइए जानते हैं कि अब इसे इस्तेमाल करने का तरीका क्या है। नॉर्मली जैसे आप रेगुलर नहाते हैं, दिन में एक बार नहाते हैं चाहे दो बार नहाते हैं, आपको साबुन की जगह इस्तेमाल करना है ये body wash. लूफा को वेट कर लीजिए, थोड़े से ड्रॉप्स डालिए और उसके बाद जैसे नॉर्मली हम साबुन से नहाते हैं वैसे ही आपको body wash से नहाना है। Wow के सभी प्रोडक्ट्स बिना हार्शफुल केमिकल्स के बनाए जाते हैं। इनकी जो पैकेजिंग भी होती है ये भी पैक, इनकी पैकेजिंग इको फ्रेंडली पैकेजिंग के साथ आते हैं। मेड इन इंडिया प्रोडक्ट्स होते हैं Wow के सारे। आपको मैंने लिंक दिया है मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। Wow की ऐप का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, ऐप को इंस्टॉल कीजिए और वहाँ पे भी बहुत अच्छे अच्छे ऑफर्स आते हैं, तो उन ऑफर्स का भी साथ में फ़ायदा उठाइए। तो दोस्तों मेरा अगला पॉइंट है खाना खाने के बाद नहाना। अगर आप भी उनमें से हैं कि जो खाना खाने के तुरंत बाद जल्दबाजी में नहाते हैं तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। आयुर्वेद की माने तो अगर आप खाना खाने के तुरंत बाद नहाते हैं तो आपके शरीर का पाचन तंत्र बहुत बुरी तरीके से डिस्टर्ब हो सकता है, क्योंकि जब हम खाना खाते हैं तो हमारे शरीर का अग्नि तंत्र सक्रिय हो जाता है उसको पचाने के लिए। तो जब हम खाना खाने के तुरंत बाद नहाने लग जाते हैं तो शरीर का तापमान डाउन हो जाता है, तो इसीलिए वो अग्नि तंत्र जो सक्रिय होता है हमारे खाने को पचाने के लिए, हज़म करने के लिए, तो वो ठीक से काम नहीं कर पाता है। इसलिए खाना खाने के तुरंत बाद आप नोटिस कीजिएगा, एक दिन आप क्या कीजिए कि खाना खाने के तुरंत बाद नहाइए और एक दिन खाना खाने के दो घंटे बाद नहाइए, आपको फ़र्क पता चल जाएगा। जिस दिन आप खाना खाने के तुरंत बाद नहाते हैं आपको डाइजेशन से रिलेटेड बहुत ही गंभीर तरीके की समस्याएं शुरू हो जाती है। इसलिए अगर आप खाना खा लिए और आपको नहाना है तो आपको कम से कम दो घंटे का गैप देना बहुत ज़रूरी है और ज़्यादा अच्छा रहेगा कि पहले आप नहा लीजिए उसके बाद ही आप खाना खाइए। तो दोस्तों मेरा आखिरी पॉइंट है कि हमें कितनी देर तक ड्यूरेशन ऑफ बाथिंग, हमें कितनी देर तक नहाना चाहिए। बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि जल्दबाजी में नहाते हैं, ऑफिस जाना देर हो रही है, फटाफट बाथरूम में घुसे और फटाफट नहा के बाहर आ गए।
ये भी गलत है। आयुर्वेद की माने तो हमें आ, कम समय में नहाना और ज़्यादा समय तक नहाते रहना दोनों ही बेकार है। आयुर्वेद की अगर हम माने तो हमें कम से कम 10 से 15 मिनट नहाने में ज़रूर लगाना चाहिए। अगर आप इससे कम समय लगाते हैं तो शरीर ठीक से साफ़ नहीं होता और अगर आप घंटों तक नहाते रहते हैं, इससे ज़्यादा समय तक नहाते रहते हैं तो शरीर को और भी कई तरीके का नुकसान होता है। जैसे कि ज़्यादा देर तक नहाने से हमारे शरीर का सुरक्षा तंत्र जो होता है वो डिस्टर्ब हो जाता है। ज़्यादा देर तक नहाने से हमारे शरीर के अंदर जो ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो हमारे शरीर को कई तरीके के इन्फेक्शन से बचाते हैं वो वॉश आउट हो जाते हैं और हमारा शरीर कई तरीके के इन्फेक्शन का शिकार हो जाता है, या कह सकते हैं हमारा इम्यून सिस्टम भी डिस्टर्ब हो जाता है। ज़्यादा देर तक गुनगुने पानी से नहाने से हमारे नाखूनों को बहुत नुकसान पहुंचता है, क्योंकि गुनगुने पानी से ज़्यादा देर तक नहाने से हमारे नाखून उस गुनगुने पानी को अवशोषित कर लेते हैं, एब्जॉर्ब कर लेते हैं और उसके कारण वो कमज़ोर हो जाते हैं और जल्दी ही अपने आप टूटने लग जाते हैं। इसलिए दोस्तों आयुर्वेद के अनुसार 10 से 15 मिनट नहाने में लगाना चाहिए, इससे कम समय देना और इससे ज़्यादा समय देना दोनों ही बेकार है। तो आई होप दोस्तों आज की वीडियो आपको यूज़फुल लगी होगी। यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आप अगर wow skin science के बॉडी वॉश जो मैंने आज वीडियो में दिखाया परचेज़ करना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगर आप वहां से परचेज़ करना चाहते हैं तो ज़रूर परचेज़ कर सकते हैं। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.